दोस्तों, आज मैं जो है पेट में गैस बनती हो, कब्ज हो, पेट में दर्द हो, पेट की तमाम तकलीफ़ों को यह जो है दूर करता है। इसके सेवन करने से गैस नहीं बनती है और अगर गैस बनती है, इसका सेवन कर लें तो तुरंत ही गैस में आराम मिल जाता है। पेट दर्द भी आपको आराम देता है दोस्तों। यह रेसिपी में यह जो है अजवाइन है और ये काला नमक है जो आपके किचन में मौजूद रहता है। आप कभी भी इसका जो है प्रयोग कर सकती हैं। अन्यथा अगर गैस बन रही है, पेट में दर्द हो रहा है तो इसका तुरंत सेवन करें। ये बहुत ही लाभकारी होता है। इसका प्रयोग मैं जो है बरसों से कर रहा हूँ, मेरा आजमाया हुआ है, वही मैं शेयर कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों, इसमें से ये डेढ़ चम्मच अजवाइन रहेगी, ये डेढ़ चम्मच अजवाइन रहेगी। इसके देखिए हम इसमें डाल ले रहे हैं। देखिए इसमें हम डाल ले रहे हैं और इसमें से ये थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब ये नमक है, काला नमक है, जो मैंने जो है इसमें मिला लिया है। देखिए दोस्तों, इसमें हमने मिला लिया है। अब इसका जो है इसे हम पीस लेंगे। इसके द्वारा जो है हम इसमें खलल कर लेंगे, बारीक बारीक इसको कूट लेंगे। देखिए दोस्तों, अभी ये जो है कूट रहा, पिस रहा है, थोड़ा थोड़ा सा आधा तैयार हो चुका है। इसको जो है खूब महीन पीसिए। अगर कि आपके पास ये खलल न हो तो आप किसी कटोरी में रखकर भी इसका, इसको पीस सकते हैं और पूरा महीन पीस लीजिए। पीसने के बाद सेवन किया जा सकता है। देखिए दोस्तों, अब ये धीरे धीरे ये तैयार हो चुका है। मैं इसे जो है बहुत महीन कर ले रहा हूँ, क्योंकि महीन होने से ही इसका लाभ मिलेगा। दोस्तों, एक बात मैं बताना चाहता हूँ कि मैं वही नुस्खा बताता हूँ जो मैं आजमाया हुआ है, जिसे मैं प्रयोग करता हूँ। किसी पेट में दर्द हो, कब्ज हो, गैस बनती हो तो मैं तुरंत इसका इस्तेमाल बरसों से कर रहा हूँ। जब भी मुझे कोई शिकायत होती है तो मैं इसका प्रयोग कर लेता हूँ और मुझे जो है तुरंत इसका लाभ मिल जाता है दोस्तों। इसलिए मैं यह रेसिपी, यह जड़ी बूटी, ये आपके घर में रख, किचन में मिलने वाली चीज़ें फिर से बताते चलें। इसमें अजवाइन और काला नमक है, डेढ़ चम्मच अजवाइन है, आधा चम्मच काला नमक है दोस्तों। इसे पीट कर, पीस करके इस खलल में हो, पीस करके आप गर्म पानी से इसका सेवन करें, तुरंत लाभ होगा।